वेल हाई गाईज कैसे हैं आप सब भी लोग होग तो आप लोग बहुत जाद अच्छे होंगे गाईज मेरा नाम है एश परया एंड आप देख रहे हैं एशूस कॉर्णर गाईज आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ पाता अंजली के इस फेस वाश का रिव्यू श कॉंटिटी कितनी है कितना ज्यादा अफेक्टिव फेस वाश सारी ही डीटेल साज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं इस पेस वाश के बारे तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं इसकी कॉंटिटी एस वेल इसका प्राइस क्यूंकि बहुत ज़धा अफोर्डेबल यह 60 ग्राम हमें मिल जाता है और 60 वूपय में मिल जाता है तो बहुत ज़धा अफोर्डेबल ऑ अगर हम दूसरे ब्राइट के चार्कोल पेस वाश को खरीते है तो घर्च बहुत साथा एक्सपेंसिप रहते हैं महैं लएते हैं फो говор यह अगर कहीं बाइचान से गिर भी जाता है तो तूटने के जो चांसे नहीं होते हैं वीडियो में आगे बढ़ने के पहले एक चीज जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देना चाहती हूँ वो यह है कि मैं कोई भी ब्रांड के साथ लेकिसी भी ब्रांड के खिलाफ बिल्कुल ऐसे बहुत सारे प्रोड़क्स हैं आप मुझे बहुत पसंद आये हैं तो मैं जो भी हाप लोगों के साथ शेयर करते हूं वो प्रोड़क्त के लिएंया ना समझे कि मैं किसी भी प्रोड़क्त के खिलाफ हूं चलिए अब स्टार्ट कर लेतें इसकी पैकेजिंग से, गाइस में स्टार्ट कर रहे हूं पाता अंजली फेस वॉश की पैकेजिंग से, आप देख सकते हैं कुछ ब्लाक कलर के ट्यूब में यह मिल जाता है, पाता अंजली एक्टीवेटेड चार्कोल, या फिर कहें कि विटमिन ए भी इसके अंदर है, 60 ग्राम यह मिल जाता है, कुछ इस तरह की ट्यूब पैकेजिंग में हमें मिलता है, नीचे जो इसका कवर है, वो एक फ्लिप फ्लॉप कवर उपर दिया हुआ है, इसके इंग्रीडियंट्स हम देख सकते हैं, ये घ्रतकुमारी, नीम, किये गए हैं, अब मैं बात कर लेती हूँ, उसकी एक्सपायरी डेट की, तो आपको दिख रहा होगा, कि इसमें लिखा हुआ है, 18 months from the date of manufacturing, आप जब भी इसे खरी दें, तो manufacturing डेट जरूर चेक कर लें, बात करें इसके इंग्रीडियंट्स की, तो अगर आप लोग इसे ये सोच करके ला रहे हैं, कि एक आयरुवेदिक प्रोड़क्ट है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आयरुवेदिक प्रोड़क्ट में ये जो क्यामिकल्स हैं, वो बिल्कुल नहीं रहते हैं, इसका usage में आप लोगों को दिखा देती हूँ, मेरा जो face है, वो बहुत बहुत जादा कम हमने नहीं लेना है, मैंने कुछ जादा ही कम ले लिया, मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे थोड़े से और face wash की ज़रूरत पढ़ने वाली है, क्योंकि इससे तो बिल्कुल भी foam मेरे face की उपर नहीं बना है, तो आप देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा और face wash है, वो लिया है, अब आप देख सकते हैं, मेरे face पर कितनी जादा मातरा में ये जो foam है, वो बन रहा है, जिन face washes में कम से कम foam बनता है, यानि की जाग बनता है, वो जो face washes होते हैं, हमारे skin की उपर बहुत ज़दा mild होते हैं, हमारे skin को बिल्कुल भी dry out नहीं करते हैं, तो ये ठीक रहेगा, लेकिन अगर आपकी skin dry है, तो ये आपकी skin को बहुत ज़दा dry बना देगा, मेरी skin oily है, लेकिन इसको use करने के बाद, मेरी skin dry हो गई थी, चलिए, मैं आपको पने face wash करके भी दिखा देती हूँ कि किस तरह से, मेरा जो face हो गया है, तो इसको wash करने के बाद, कुछ इस तरह हमें अपने face को tap tap करकर के dry out कर लेना है, आप देख सकते हैं, मेरे face से जितना भी excess oil था, पूरा का पूरा निकल गया, तो मुझे ये जो face wash है, इतना जादा पसंद नहीं आया, क्योंकि एक अच्छा face wash वही होता है, जो हमारे skin के natural oil को खोने ना दे, तो हमारे skin का जो natural oil है, पूरा का पूरा इस face wash की वज़े से बाहर निकल गया, तो मुझे ये जो face wash है, वो इतना जादा पसंद नहीं आया, जैसे कि आप देख सकते हैं, इस face wash को यूज़ करने के बाद, हमारे skin के उपर बहुत जादा जहाग बनता है, जो कि एक mild face wash के करने के बाद, हमारे skin की उपर बहुत जहाग नहीं बनता है, क्योंकि जब हमारे skin की उपर बहुत जहाग बन जाता है, तो हमारे skin का जो natural moisture होता है, वो कही ना कहीं lost हो जाता है, इस वज़े से, मैं बहुत जहाग बनने वाले face wash को उतना जादा पसंद नहीं करती हूँ, इस तो आपके जो स्केन है वो और भी जादा ड्राइ हो जाएगी और आपको बिल्कुल प्रसंद यह नहीं आएगा तो ड्राइ स्केन वाले से बिल्कुल भी यूज ना करें लिकिन अगर आपके स्केन ओईली है तो आप इसे अफकॉर्स यूज कर सकते हैं अगर आप यह सोच कर प्रॉड़्स यह तो इसना का आपको सिर्फ और फहेश पारण का मिले तो कि अगर नहीं है तो आप इसे खरीज सकते हैं लेकिन ऐसा सोच करके बिल्कुल भी ना खरीदें कि एक आयरवेदिक प्रड़क्त है गाइस में उमीद करती हूं कि जो यह मेरी वीडियो है आप लोगों के लिए अफकॉर्स बहुत जादा हिल्फुल रही होगी अगर मेरी वीडियो आ उपने सारे सब्सक्राइब के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें इसके अलावा अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लीजिए साथ बैल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो उसकी नोटिफि कि साथ तब तब कि लीप